Once again.
Hello everyone, welcome to my channel Sparky Mom. और आज हम बनाएंगे ये सुंदर सुंदर कैंडल होल्डर्स। ये मैंने आप वेस्ट बॉटल कैप से बनाया है, जैसे कि आप देख सकते होंगे आपके घर में बहुत सारी ऐसी बॉटल्स की कैप पड़ी होंगी। चलिए बनाते हैं। ये जार्स या बॉटल्स किसी की भी आप कैप ले सकते हैं। इन्हें मैंने अच्छी तरह वॉश करके क्लीन कर लिया है और इन्हें आप वाइप आउट कर लीजिए। अब हम इन्हें वाइट पेंट करेंगे। वाइट करने के बाद ये लोग ये कुछ ऐसे दिखेंगे। अब अपने मनपसंद के कोई से भी कलर्स ले लीजिए और इन्हें पेंट कर लीजिए। आप एक ही थीम कर सकते हैं, बट मैंने अलग अलग लिए हैं और डेमो पर्पस से अलग अलग स्टेप। मैं इन्हें अब डिफरेंट कलर्स में पेंट कर रही हूँ। सबसे पहले मैं इसे पर्ल पिंक कलर में पेंट कर रही हूँ। आप अगर एक थीम रखें तो आप उसी कलर को चूज़ करके सारे पेंट कर सकते हैं, बट यहाँ पे मुझे अलग अलग टाइप्स के दिखाने थे तो मैंने इसलिए सबको अलग अलग पेंट किया है। ये चारों अब देखिए पेंट होके कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं। ये सबसे पहले मैंने पर्पल वाले को लिया है और मैं इसको डेकोरेट करूँगी इन आर्टिफिशियल फ्लावर से। मैं इसके बॉर्डर पे ये सारे आर्टिफिशियल फ्लावर लगा रही हूँ और सेंटर में मैं इसमें कैंडल पेस्ट करूँगी, टी लाइट कैंडल पेस्ट करूँगी। मैं एक डार्क पिंक और एक लाइट पिंक कलर का फ्लावर लगा रही हूँ। नेक्स्ट अब हम बनाएंगे ये गोल्डन कलर का जो बॉटल कैप या मेसन जार कैप जो है, इसको मैंने पेंट किया था। अब मैं इसके बॉर्डर पे पॉम पॉम लगा रही हूँ, कलरफुल पॉम पॉम। ये इजीली मार्केट में अवेलेबल होती हैं। आप इसकी जगह कुछ और भी लगा सकते हैं। आप फ्लावर, इसको भी आप एज फ्लावर डेकोरेट कर सकते हैं, बट यहाँ मैंने सोचा कुछ डिफरेंट करने के लिए तो ये पॉम पॉम थी मेरे पास, ये मैं पॉम पॉम लगा सकती हूँ। आपके पास जो भी डेकोरेशन का सामान हो आप वो लगा के इसे बना सकते हैं। ये मैं इसे कलरफुल करके लगा रही हूँ रेनबो थीम में, बट आप कैसे भी लगा सकते हैं। आप एक ही सिंगल कलर के भी पॉम पॉम लगा सकते हैं, जैसे येलो के साथ रेड बहुत अच्छा लगेगा तो रेड लगा सकते हैं, ग्रीन लगा सकते हैं, ब्लू भी लगा सकते हैं। ये रेडी हो गया देखिए, और ये कितना क्यूट लग रहा है देखिए। इस वाले मेसन जार पे मैंने शाइनी ब्लू कलर का पेंट किया था और एक ये मेरे पास वेस्ट फ्लावर था, मैं इसे सेंटर में पेस्ट कर रही हूँ और इसके ऊपर मैं कैंडल को पेस्ट करूँगी ताकि वो एक फ्लावर का लुक आ जाए। ये देखिए। अब इस पिंक वाले को मैं white flower and green flower से डेकोरेट करूंगी। इसको मैं इस तरीके से पेस्ट करके फेविबॉन्ड की हेल्प से, मैं इसे बॉर्डर पे नहीं लगा रही हूँ, मैं इसे इधर इसके अपवर्ड साइड पे लगा रही हूँ। और ये देखिए इस तरीके से लगा देंगे इसको, और कैंडल को मैं इसके नीचे पेस्ट करूँगी।
अब यहाँ कैंडल पेस्ट कर देंगे। ये देखिए ये भी रेडी हो गया है। अब मैं आपको सारे चारों की पिक्स दिखाती हूँ कि ये कैसे दिख रहे हैं चारों। ये देखिए सारे रेडी हो चुके हैं और ये कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। आप भी इन्हें बनाइए और बताइएगा कमेंट कर। वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता है क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और बताइएगा कि कैसे लगी video. Keep watching Sparky Mom.